राम राम, आप सबारो स्वागत है thewisestories में। मारो नाम युवरागी है और मैं ले आई हूँ एक और नई कहानी, होली री कहानी। होली रो त्योहार घणो मजेदार, आपणे याद दिरावे अच्छाई री बुराई माते जीत और दर्शावे मौसम रो बदलाव। साथ ही साथ आपणे याद दिरावे कि आपणे जीवन में रंग कितना जरूरी है, चाहे वे खान पान में वो, आपणे पहरावा में वो या आपणे आसपास रे रहन सहन में वो। और आखिर में वो दिन है जिन दिन सारा भेदभाव, ऊंच नीच, जात पात सब भुलान सारा जन भेड़ा वे मिलजुल ने त्योहार मनावे, एक दूजा ने रंग लगावे, साथे गीत गावे, खान पान करे और नाच गानों करे। तो इन रस ने याद रखता आप भी आपरी होली मजेदार तरीकाओं मनावजो। तो शुरू करा आज री कहानी। कहानी है घणी पुरानी। हिरण्यकश्यप नाम रो एक राजा हो। राजा करी कड़ी तपस्या, भूखो प्यासो एक टांग माथे उभो तपस्या करिया ही गियो, प्रार्थना करिया ही गियो। उन्हें तपस्याओं प्रसन्न वे ब्रह्मा जी उन्हें दर्शन दिया। तो ब्रह्मा जी कियो, बोल हिरण्यकश्यप, थारी कई मंशा है? हिरण्यकश्यप कियो, हे प्रभु, मैंने आप अमर वेवनो वरदान दे दो। तो ब्रह्मा जी हंसिया, अरे इन दुनिया में अमर वेन कौन आयो है, कोई दूजो वरदान मांग ले। तो हिरण्यकश्यप कियो, हम्म, वो हो तो घणो कुटिल, तो होच ने कियो, ठीक है प्रभु, तो आप मने एड़ो वरदान दो कि मने कोई ना दिन में मार सके ना रात में, ना कोई पुरुष मार सके ना कोई जानवर, ना मैं धरती पे मरूं ना आकाश में, ना घर रे महीने मरूं ना घर रे बारे, ना कोई शस्त्र हूं मरूं ना ही कोई औजार हूं। तो ब्रह्मा जी ने विवश वेन वो वरदान देनो पड़ियो। जो ही उन्हें वो वरदान मिलियो, मूछा रे लगायो ता और छाती करी चौड़ी और अकड़ में होचने लागो, अब तो भगवान मैं ही हूं, क्योंकि उन्हें हिसाब तो उन्हें वो सारो जाप तो कर लियो हो खुदरे अमर वेवणनो। और इन अकड़ में वो ऐलान कर दियो कि सब जना भगवान री पूजा छोड़ मारी पूजा करो। अब उन्हें प्रजा में घना हारा हा जो हा विष्णु भक्त, वो जान ने वो मन ही मन विष्णु ने खुदरो दुश्मी मान लियो और खुदरे दुश्मी ने नीचो दिखावण ने कियो, ऐलान करायो कि कोई भी विष्णु री पूजा नहीं करेला। पर उन्हें कई ठा, उन्हें खुदरे घर में, उन्हें खुदरी छतरे नीचे उनो खुदरो बेटो भगवान विष्णु रो बड़ो भक्त है। अब ओ की कर वेगो भाई, अबार बताऊं तो जद हिरण्यकश्यप तपस्या में लीन हो, ब्रह्मा जी ने राजी करने चाह रियो हो, तो उन्हीं गर्भवती पत्नी कयाधु एक ऋषि मुनि रे आश्रम में शरण ली। ऋषि मुनि रे आश्रम में उन्हें कान में और उन्हें अजन्मिया बेटा रे कान में सुबह शाम भगवान विष्णु रो नाम पड़तो, वारी महिमा, वारा गुणगान, वारा गीत, वारी प्रार्थना और वारी कहानियां। अब अजन्म्यो बच्चो वो टाबर जन्म पहली भगवान विष्णु री भक्ति माते लागो हो, तो जन्म्या पछे वो पा किकर छोड़ देतो। तो उन पथ माथे वो चालतो रियो और छोटो सो प्रहलाद भगवान विष्णु रो परम भक्त वेगो। अब खुदरो बेटो विष्णु री पूजा करे और हिरण्यकश्यप राजा ने कहवे कि भाई विष्णु री पूजा मती करो, अब यो की कर वे सके। तो वो घना मंसूबा करिया, पहाड़ री चोटी मातू पटकियो, जहर पाई दियो, सांप भरिया कमरा में बंद कर दियो, पर प्रहलाद रो बाल भी बांको कोनी वियो। तो हिरण्यकश्यप हार मान ने खुदरी बहन होलिका ने बुलायो। होलिका ने वरदान हो कि उन्हें कोई भी आग जला को नहीं सके, पर वह भूल गई कि खुदरो वरदान अच्छा काम वास्ते लगानो हो काम में। तो वह तो प्रहलाद ने खुदरी गोदी में लेन चिता माते बैठ गई, चिता ने अग्नि दी गई, तो प्रहलाद रे तो आँच ही कोनी लागी, ना ताप लागो ना बाल भी बलियो। और उठीने होलिका रो शरीर कालो पड़ने लागो, वह बढ़ने लागी और इनु पहली वह कहीं कर सकती, पूरो उनो शरीर भस्म वेगो, भस्म वेन वह बन गई राख। तो आपा होलिका दहन रे दिन होली मंगलावा किकर, तो एक बड़ी सी चिता ज्यूं आग लगावा और उन्हें महीने बिछा रखा एक हरी कोंपल, उन कोंपल ने खेचने बाहर निकाला, वो प्रतीक है छोटा प्रहलाद रो जिनो बाल भी बांको कोनी वियो। और होलिका वेगी भस्म। होलिका रे भस्म वेते हिरण्यकश्यप रो क्रोध रो पारो तो ऊंचो ही ऊंचो चढ़गो। तो वो कहवण लागो प्रहलाद ने, तू कहवे थारो विष्णु सब जगह है, अच्छा एड़ी बात है तो बता इन खंबा में है। और जोर खुदरी गदारो प्रहार उन खंबा माते करे, खंबो चकना चूर वे जावे, पर खंबा रे महीनू आवाज आवे एरी गर्जनी के वठे उभा सारा मिनख धूजने लागे। और गर्जनी आवाज काटने वालों कौन? स्वयं भगवान विष्णु, जो खुदरे भक्त री लाज राखने अवतार लेन प्रकट विया। केड़ो अवतार? नरसिंह अवतार। शरीर नर रो और माथो सिंह रो, शेर रो माथो ओ देखाओ।
और प्रकट विया भगवान विष्णु नरसिंह अवतार ले और सारा मिनक वटे धूजने लगा। अब समय हो शाम रो, ना तो ही दिन ना ही रात। हिरण्यकश्यप ने खेचने लेगा भगवान। कठे घर री दहलीज रे वटे, ना तो घर रे महीने ना घर रे बारे, और ऊंचा पटकियो खुदरी गोद में, तो ना तो वो हो जमीन माते ना ही आकाश में। और खुदरे पंजा उनी छाती हाथा उन नाखून उन छाती चीर नाखी, तो ना तो कोई शस्त्र ना ही औजार। तो हिरण्यकश्यप जो घणी होशियारी जापतो करियो हो खुदरो, वे सारा ही प्लान वेगो फेल और भगवान नरसिंह कर दियो उनो नाश। मिल गई उन्हें मुक्ति। पर भगवान रो गुस्सो तो शांति कोनी वेरियो हो। तो पछे तो प्रहलाद जूं ही भगवान रे पगा ने हाथ लगायो, भगवान रो गुस्सो सारी रीस छूमंतर वेगी। भगवान उन्हें गोदी में ले लियो और मुंडा चाट लियो। तो जठे भी आपा भगवान नरसिंह री प्रतिमा देखा वठे आप जरूर नोट करावजो कि छोटा प्रहलाद री प्रतिमा भी हमारे गोदी में बनाई जावे। तो इन दिन भगवान खुदरे भक्त री लाज राखी और बुराई रो वियो नाश। तो आ ही कहानी होली री। अब होली रे अगले दिन आपा खेला रंग वाली होली। और रंग वाली होली क्यों खेला? अपने जीवन में रंग रो बहुत महत्व है, हर रंग रो महत्व है। लाल रंग दर्शावे श्रद्धा, भक्ति, शक्ति, तो नीलो रंग दर्शावे असीम, अपार, जिनो कोई अंत कोनी, अनंत। तो जाने सागर, जाने आकाश। अपने भगवान भी श्री राम विया, कृष्ण भगवान विया, भगवान शिव विया, वाने भी कितना ही चित्रकार नीला रंग रे नीला रंग में दर्शावे। क्यों? क्योंकि नीलो है अनंत, असीम, ज्यों है ये भगवान री शक्ति अनंत, असीम। अब रंग हरो, हरो दर्शावे प्रचुरता, सब जगह हरियाली, लहलहाणो, नई जन्म, नयो जन्म लेनो, तो उन्हें दर्शावे हरो। अब पीलो रंग दर्शावे ज्ञान और स्थिरता। तो अपने जीवन में हर रंग रो बहुत बहुत महत्व है। तो खान पान में भी सब तरह रा रंग जरूर जीमना और पहरावा में भी रंग रंगीला कपड़ा पहनना और अपने आसपास भी तरह तरह रा रंग देखना और माने अपने जीवन में संजोणो। आपरी होली खूब मंगलमयी वे। आपा जल्द ही मिला। और हाँ, अगर आप इन चैनल ने लाइक, शेयर या सब्सक्राइब नहीं करियो वे तो जरूर करावजो। जल्दी मिला। राम राम।